Koo Koo TV. सुखिया अपनी 10 साल की बेटी पार्वती के साथ तपती दोपहर में जमींदार के आम के खेत से वापस आ रहा था। पापा, मेरा बहुत दिनों से आमरस खाने का बहुत मन कर रहा है।
अरे पार्वती, यहाँ तो रोटी की दिक्कत आई हुई है और तेरा आमरस खाने का मन कर रहा है।
पापा, आखिर हम इतने गरीब क्यों हैं?
ऊपर वाले की मर्जी है पार्वती, और हमने ऊपर वाले के मर्जी का इज्जत करना चाहिए।
ये बोलकर सीधे सुखिया अपनी झोपड़ी में घुस गया। झोपड़ी के अंदर घुसते ही उसकी बीवी बिंदु झल्लाते हुए सुखिया की ओर देखकर बोली, बस अपनी बेटी को यही बातें सिखाते रहना। अरे सीधे सीधे ये क्यों नहीं कह देते अपनी बेटी से कि भगवान से दुआ कर कि हमारी गरीबी दूर हो जाए, हमें भी पेट भरकर खाना मिले।
बस करो बिंदु, बच्चों के सामने इस तरह के बातें नहीं करते। उनके मन में ऊपर वाले की इज्जत कम होती है। मुझे बहुत तेज़ भूख लगी है, जल्दी से खाना लेकर आओ।
बोल तो ऐसे रहे हैं जैसे कि घर में दाल चावल घी आटा चावल सब भर कर गए हो। अरे आज भी खाने में सूखी रोटी, प्याज और एक मिर्च ही मिलेगी।
बिंदु, खाने में जो भी मिले हमें उसकी इज्जत करनी चाहिए। न जाने कितने लोग तो ऐसे हैं कि जिनके पास खाने के लिए एक निवाला नहीं है।
सुखिया की बात सुनकर बिंदु नाराज होकर चली गई। रात के वक्त पार्वती अपनी माँ से बोली, माँ, मैं दूसरे बच्चों को आमरस खाते हुए देखती हूँ तो मेरा भी बहुत मन करता है। हाय रे मेरी बेटी, मैं कितनी बदनसीब हूँ कि मैं तुझे आमरस खरीद कर नहीं दिला सकती। लेकिन तू फिक्र मत कर, मैं कल तुझे आमरस दिलवा कर ही मानूंगी। अगले दिन बिंदिया बाजार में अपनी बेटी पार्वती को लेकर चली गई और एक आमरस के ठेले के सामने रुककर बोली, भैया, मेरी बेटी को आमरस पीने का बहुत मन है।
मन तो सबका होता है जी, बस जेब में पैसे होने चाहिए।
बिंदु ने कुछ पैसे निकालकर दुकानदार को दिए।
अरे ये क्या, ये तो सिर्फ 3 रुपए हैं।
ये 3 रुपए भी मैंने पूरे महीने भर अपना पेट काट काट कर जमा किए हैं।
तो फिर एक काम करो, एक साल और पेट काट काट कर पैसे जमा करो। जब तुम्हारे पास 30 रुपए हो जाए तब यहाँ आना और अपनी बिटिया को आमरस का स्वाद चखा देना।
बिंदु मुंह लटका कर वहां से जाने लगी।
माँ, वो दुकानदार आपसे कितनी बदतमीजी से बात कर रहा था। हम गरीबों की किस्मत में यही लिखा होता है बेटी, लेकिन तू फिक्र मत कर, आज तो मैं तुझे आमरस दिलवा कर ही मानूंगी। चल मेरे साथ। कहाँ माँ? तेरे पापा जमींदार के खेत में काम करते हैं ना, वहां पर दरख्तों पर सैकड़ों आम लटके पड़े हैं। क्या जमींदार के दरख्त से हम 3-4 आम नहीं तोड़ सकते? बिंदिया अपनी बेटी पार्वती को लेकर आम के बगीचे में पहुंच गई। अरे माँ, देखो कितने सुंदर सुंदर आम लटक रहे हैं, बिल्कुल पीले पीले, इन्हें खाकर तो मजा आ जाएगा। बिंदिया ने 3 आम तोड़ लिए, लेकिन तभी वहां पर जमींदार अपने साथी कालिया और कल्लू के साथ आ पहुंचा।
अच्छा, तभी मैं कहूं कि मेरे बाग में आम दिन पर दिन कम कैसे हो जा रहे हैं। तेरे भिखारी पति के ऊपर तरस खाकर मैंने उसे आम की खेत पर रखा। क्या उसके लिए मैंने उसे यहाँ रखा था कि उसकी बेगम और बेटी यहाँ चोरी करे?
ऐसा मत कीजिए जमींदार साहब, मेरी बेटी का आम रस पीने का बड़ा मन था, पैसे नहीं थे तो सोचा कि आपके खेत से 2-3 आम तोड़कर अपनी बेटी को खिला दूं, आखिर बच्ची ही तो है।
इस तरह से तो कस्बे में बहुत से भिखारी बच्चे टहल रहे हैं, फिर जमींदार को तो अपने सारे आम भिखारियों में बांटने चाहिए, क्यों?
तभी जमींदार ने वहां पर बिंदु के पति सुखिया को बुला लिया और सारा मसला सुखिया को बताते हुए बोला।
अब तुम बताओ सुखिया, तुम्हारी बेगम और बेटी के साथ क्या किया जाए? जो कोई भी मेरे आम के बाग से आम तोड़ता है, मैं उसका क्या हश्र करता हूँ। मेरी बेगम चोर नहीं है जमींदार साहब, बस वो अपने बेटी का मन रखने के लिए यहाँ चली आई। देखते क्या हो जमींदार साहब, इन तीनों को मार मार कर धक्के देकर बाहर निकाल दो।
जमींदार बुरी तरह से पार्वती, सुखिया और बिंदु को अपने खेत से बाहर निकाल दिया। वो तीनों रोते हुए अपनी झोपड़ी की ओर चले गए। मगर अगले दिन जमींदार कल्लू और कालिया उनके घर पर आ धमके।
जमींदार साहब, कल आपने मुझे और मेरी बेगम और मेरी बेटी को जानवर की तरह पीटा, अब यहाँ क्या लेने आए हैं? सुखिया, तेरी बेगम और बेटी मेरे बाग से न जाने कब से चोरी करते रहेंगे और इसमें तुम भी शामिल होंगे। तुमने मेरा बहुत नुकसान किया है।
बस कीजिए जमींदार साहब, हम पर ऐसा इल्जाम मत लगाइए।
नुकसान की भरपाई करने के लिए मुझे तुम्हारा ये झोपड़ा चाहिए और ये कस्बा छोड़कर अभी चले जाओ।
जमींदार कल्लू और कालिया ने बिंदु, सुखिया और पार्वती को उनकी ही झोपड़ी से बाहर निकाल दिया। वो तीनों रोते हुए गांव के जंगल के बीच में चले गए। आपको तो भगवान पर यकीन है ना? अब क्या हुआ? मैंने अपनी बेटी का मन रखने के लिए 3 आम क्या तोड़ लिए, उसके बदले में उस जमींदार ने हमें इतनी बड़ी सजा दे दी। <laughs> बिंदु ने ये बात कही ही थी कि तभी उन तीनों के कानों में एक बुजुर्ग औरत की आवाज टकराई। भगवान से मायूस नहीं होते बेटी। मुझे ये बताओ, तुम तीनों इस भयंकर गर्मी में इस जंगल में क्या कर रहे हो? बिंदु उस बुजुर्ग औरत को अपने साथ हुई सारी घटना बताते हुए कहती है, हमारा सिर्फ इतना ही दोष है अम्मा जी। <laughs> अचानक उस बुजुर्ग औरत ने अपने थैले से एक बड़ा सा आम निकालकर उन तीनों के सामने रख दिया। इतना बड़ा आम देखकर पार्वती खुश होते हुए बोली, ये तो बहुत बड़ा आम है। मैंने इतना बड़ा आम अपनी जिंदगी में कभी नहीं देखा। ये कोई मामूली आम नहीं है बिटिया, ये खास तौर पर तुम्हारे लिए ही बनाया हुआ आम है। पार्वती मासूमियत से बोली, मैं कुछ समझी नहीं। सब समझ आ जाएगा मेरे जाने के बाद। अभी मैंने जो आम दिया है उसके अंदर आम रस के साथ साथ आम के कई गांव समाये हुए हैं। आखिर कौन है आप? मेरे जाने के बाद इस आम को काटना। कुछ दिनों बाद मैं तुम्हें खुद बता दूंगी कि मैं कौन हूँ। इतना बोलकर वो बुजुर्ग औरत चली गई। मुझे तो बहुत भूख लगी है माँ, जल्दी से मुझे ये आम काट कर खिला दो ना। पार्वती ने जैसे ही उस आम को काटा, अचानक एक तेज धमाके के साथ वहां पर एक बहुत खूबसूरत आम का घर बनकर तैयार हो गया, जिसकी छत पर हर जगह बड़े बड़े आम ही आम लटक रहे थे। अरे माँ, वो बुजुर्ग औरत सही कह रही थी, ये तो जादुई आम का घर है।
बिटिया, सिर्फ आम का घर ही नहीं, बल्कि ये तो आम रस का भंडार है। ऊपर वाले ने हम पर एहसान किया है।
उस दिन के बाद वो तीनों उसी घर में रहने लगे। अगले दिन बिंदु ने छत पर लटक रहे आम को जैसे ही तोड़ा कि तभी एक धमाके के साथ वहां पर आम का दूसरा घर भी बन गया। बिंदु अपने पति से बोली, ये तो बहुत ही चमत्कारी आम दिखते हैं।
तुम ठीक कह रही हो बिंदु, हम जिस आम को तोड़ रहे हैं वो आम के घर में बदल रहा है, पर उस घर में भी हजारों आम लटके हुए हैं। यहाँ तक कि घर के अंदर बिस्तर, कपड़े, तरह तरह के खाना सब आम के बने हुए हैं।
मेरे दिमाग में एक ख्याल आ रहा है, क्यों ना आप आमरस का ठेला लगाकर गांव में मुफ्त में बांटे और जिन लोगों को जमींदार ने उनके घरों से निकाल दिया है उन्हें यहाँ लेकर आ जाइए। हम पर भगवान ने रहम दिखाई है तो हमारा भी फर्ज बनता है कि हम भी उन गरीबों की मदद करें।
तुम ठीक कह रही हो बिंदु, मुझे हमेशा से यकीन था कि तुम मन से भी इतनी ही अच्छी हो।
सुखिया उस दिन से आम का ठेला लगाकर गांव में सभी लोगों को मुफ्त में आम रस बांटने लगा। एक दिन एक गरीब आदमी सुखिया के पास आकर बोला,
क्या तुम मुझे थोड़ा सा ज्यादा आमरस दे सकते हो? अरे भाई, तुम्हारी जितनी मर्जी है उतनी खाओ। मैं बहुत गरीब आदमी हूँ, मेरे पास रहने को घर भी नहीं है। कुछ दिन पहले ही ज़मींदार ने मुझसे ज़बरदस्ती अंगूठा लगवाकर मेरा घर मुझसे छीन लिया। मेरा खानदान बहुत दिनों से भूखा है। तुम फिक्र मत करो, तुम अपने खानदान को लेकर मेरे साथ चलो।
वो आदमी अपने परिवार को लेकर सुखिया के साथ चला आया। जंगल में बने हुए आम रस के गांव को देखते हुए हैरानी से बोला।
ये तो आमरस का पूरा का पूरा कस्बा है। भैया, तुम इसमें से एक घर चुन लो और यहाँ आराम से रह सकते हो। यहाँ पर जो और भी गरीब लोग हैं जिनके मकान जमींदार ने छीन ली है, उन्हें भी यहाँ लेकर आओ। समझ गया, आप इस आमरस के कस्बे के मुखिया मालूम पड़ते हैं। मैं तो आपको मुखिया ही कहूँगा।
वो आदमी अपने परिवार के साथ उस दिन से वहीं रहने लगा और तमाम गरीबों को वहां पर ले आया। गांव को खाली देख जमींदार ने अपने साथी कल्लू और कालिया से कहा।
मेरी समझ में नहीं आ रहा कल्लू और कालिया कि कस्बे के लोग आखिर कस्बा छोड़कर जा कहाँ रहे हैं। जमींदार साहब, आपने ही उनसे उनके जमीन छीन लिए, अब वो कहीं भी जाए, हमें उनसे क्या मतलब। मैंने उनके घर उनसे छीन लिए थे ताकि वो हमारे आम के बगीचे में गुलामी करें। वो यहाँ से चले जा रहे हैं। जो नज़ारा मैंने कल अपनी आंखों से देखा है, अगर मैं आपको उससे बताऊंगा तो आप मुझ पर यकीन नहीं करेंगे। क्या मतलब है तुम्हारा? यहाँ से कुछ ही दूर एक घना जंगल पड़ता है ना, वहां मैंने एक आम रस का पूरा कस्बा देखा है। और जानते हैं उस आम रस के कस्बे का मुखिया कौन है? कौन है? सुखिया। तभी मैं कहूं कि मेरे कस्बे में जितनी दुकानें हैं वहां पर आम बिक क्यों नहीं रहे हैं। अगर ऐसी बात है तो फिर मैं सुखिया और उसके खानदान को मारकर वहां भी कब्जा कर लूंगा। चलो मेरे साथ।
जमींदार कल्लू और कालिया को लेकर सीधे आम रस के गांव में घुस गया। जमींदार को देखकर सुखिया बुरी तरह से चौंकता हुआ बोला।
आप यहाँ क्या करने आए हैं? जाहिर सी बात है, मेरा काम कब्जा करने का है और इस कस्बे में भी कब्जा करने आया हूँ।
तभी एक दरख्त पर लटक रहे एक बड़े से आम में एक तेज धमाका हुआ। अचानक वही बुजुर्ग औरत उस आम के अंदर से निकलकर उन तीनों के सामने आकर खड़ी हो गई और एक खूबसूरत औरत में तब्दील हो गई। जमींदार कल्लू और कालिया उसे देखकर बुरी तरह से डर गए।
आप तो वही बूढ़ी औरत है ना जिन्होंने मुझे वो जादुई आम दिया था? आप तो खूबसूरत औरत में बदल गई।
मैं आम रस की रानी रसीली हूँ। जब इस जमींदार का अत्याचार हद से ज्यादा बढ़ गया तब मुझे तुम्हारी मदद करनी पड़ी, क्योंकि तुम्हारा मन सच्चा था और तुम्हारे मन में इंसानियत थी, जबकि इसके विपरीत जमींदार और उसके दोनों साथी इंसानियत के नाम पर कलंक हैं। इतना बोलकर उस खूबसूरत औरत की आंखों से पीले रंग की किरणें निकलने लगीं और देखते ही देखते जमींदार कल्लू और कालिया एक छोटे से आम में तब्दील हो गए। अब ये हमेशा आम के रूप में ही रहेंगे और ये आम रस का गांव आज से तुम्हारा है। इतना बोलकर वो खूबसूरत औरत वहां से गायब हो गई। सुखिया आज भी आम रस के गांव का मुखिया है। Koo Koo TV.